Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
सबसे पहले सीपी राय साहब, सीपी राय अभी जुड़ नहीं पाए, उन, उन, उन हम बात करने की कोशिश करेंगे। अब्दुल रज्जाक हमारे साथ जुड़े हुए हैं बैंगलोर से, जनता दल सेक्युलर के नुमाइंदे हैं, शुक्रिया जुड़ने के लिए। और साथ में विनोद बंसल जी, विश्व हिंदू परिषद के प्रवक्ता, और अनिरुद्ध सिंह जी, पहली बार आप भी इस डिबेट में आए, स्वागत का अनिरुद्ध जी, samajwadi party के आप नेता हैं। पहला सवाल और सीधा सवाल मैं आचार्य प्रमोद कृष्णम आपसे पूछना चाहता हूं, क्या ये बात सच है, क्योंकि आप अखिलेश यादव के करीबी हैं इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या ये बात सच है कि vishnu mandir को लेकर चंबल के इलाके में इटावा संभाग में बनाने की जो बात की गई है वो एक चुनावी मुद्दा नहीं है और वाकई में samajwadi party आपको लगता है ये करने का मादा रखती है?
देखिए, जहाँ तक मैं अखिलेश यादव और उनके परिवार को जानता हूँ, वो बहुत ही संस्कारवान परिवार है और उनकी धर्म में बहुत आस्था है। आज के परिदृश्य में अगर अखिलेश यादव जी के बारे में आप ये कहें कि वो भगवान विष्णु का मंदिर इसलिए बनवा रहे हैं कि 2019 का चुनाव है, उसके लिए वो बात कर रहे हैं, तो मैं लगता हूँ ये नाइंसाफ़ी होगी और गलत बात है, क्योंकि उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की इतनी बड़ी प्रतिमा इटावा में उन्होंने तैयार कराई है, जिसका अभी लोकार्पण नहीं हुआ है और उसकी प्राण प्रतिष्ठा वगैरह विधि विधान से की जाएगी अभी भविष्य में। उनकी चर्चा मुझसे कई बार इस बारे में हुई है।
ये तस्वीर दिखा रहा हूँ मैं, आप जब पिछले दिनों मिले थे आप उनसे जब।
उन्होंने अभी अभी हाँ अभी नहीं, मैं परसों ही मिला था इसी विषय पे।
जी
उनका कहना यह है कि वो बाहर गए थे विदेश में, कंबोडिया और एक दो जगह, तो वहाँ पर भगवान विष्णु का जो उन्होंने स्वरूप का दर्शन किया, उसके बाद उन्हें प्रेरणा मिली कि वो यहाँ पर एक उन्होंने लायन सफारी बनाई थी जब वो चीफ मिनिस्टर थे सैफई, तो उन्होंने कहा कि वहाँ लोग आते हैं, लेकिन एक आध्यात्मिक, एक धार्मिक क्षेत्र को पूरा विकसित किया जाए जिसके अंदर धर्म को मानने वाले श्रद्धावान लोग आएँ और भगवान विष्णु के सभी स्वरूपों का दर्शन करें।
जी,
तो मुझे लगता है कि इसमें कोई राजनीतिक स्वार्थ नहीं है, उनकी श्रद्धा है, उनकी आस्था है और उन्हें ये करना चाहिए।
तो फिर ram mandir के लिए मदद क्यों नहीं करते हैं? ram mandir में श्रद्धा नहीं है इसका मतलब।
नहीं, उन्होंने भगवान श्री राम के मंदिर का विरोध अखिलेश यादव ने कब किया, आप बताएं?
समर्थन भी कब किया बताया मुझे, समर्थन कब किया?
नहीं नहीं, विरोध कब किया? नहीं, मुझे आप बताओ विरोध कब किया?
अखिलेश यादव पांच साल मुख्यमंत्री होके गए आचार्य जी,
भाई ram mandir बनाने का जिम्मा, ram mandir बनाने की शपथ तो प्रेम शुक्ला जी की पार्टी ने ली थी, तो प्रेम शुक्ला जी
वो तो उनसे पूछूंगा मैं, प्रेम शुक्ला जी की पार्टी के आप लोग मदद क्यों नहीं करते हैं?
ने बिल्कुल मदद करते हैं। हम तो कह रहे
ना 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 congress पार्टी करती है, ना samajwadi party करती है।
हैं साहब congress पार्टी नहीं, नहीं साहब congress, मैं
मैं जानना चाहता हूं, ram mandir का मामला सालों से चला आ रहा है। उन्नीस सौ बानवे में बाबरी masjid ढांचे को गिराया गया, आप मुझे बताइए तब से लेकर अब तक में क्या मदद की आप लोगों ने?
सुमित अवस्थी जी, अगर कोई व्यक्ति अपनी श्रद्धा के हिसाब से, श्रद्धा के अनुसार और भगवान विष्णु का मंदिर बनाना चाहता है, एक बड़े स्तर पे बनाना चाहता है, अरे चुनाव के चुनाव के मौसम में मंदिर कैसे बन जाएगा?
चुनाव के मौसम में आठ महीने बाकी है, आठ महीने बाकी है, तो मई के बाद घोषणा करते, मई उन्नीस के बाद घोषणा करते, कौन सा आठ महीने में मंदिर बन जाएगा?
इतना बड़ा मंदिर सालों में बनेगा। आप उसको चुनाव नहीं नहीं, आप उसको आप राजनीतिक दृष्टिकोण से क्यों देखना चाहते हैं? क्या अखिलेश नहीं नहीं, क्या अखिलेश यादव की श्रद्धा श्रद्धा नहीं है?
किस, किस कैसे देखा जाए, कैसे देखा जाए?
क्या अखिलेश यादव की आस्था नहीं हो सकती है?
श्रद्धा है ये, ये पक्का श्रद्धा है, पक्का श्रद्धा है।
ये श्रद्धा है, पक्का श्रद्धा है। मेरी उनसे चर्चा हुई है, वह श्रद्धावान व्यक्ति हैं और उनकी श्रद्धा है।
प्रेम शुक्ला जी,
देखिए, वीर सावरकर ने 1950 के दशक में कहा था, एक बार हिंदू चेतना को जागृत होने दीजिए, जो तमाम हिंदू विरोधी और तथाकथित सेक्युलर हैं, ये सारे लोग अपने वस्त्र के ऊपर जनेऊ पहन कर आएँगे <laughs> और मंदिरों में श्रद्धा पूर्वक जो है अपना सिर नवाएँगे। ये बात जो है 2018 में सत्य होते हुए दिखाई दे रही है। कौन जनेऊ पहन रहा है, कौन मंदिर बनवा रहा है, देख रहे हैं। और मैं आचार्य प्रमोद जी का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने उनके अंदर जो है विष्णु की मंदिर बनाने के प्रति जो है प्रेरणा दी। मैं इनसे एक और छोटा सा आग्रह करता हूँ कि विष्णु के सप्तमा अवतार जो हैं, यानी हमारे प्रभु
हम्म
भगवान श्री राम।
रामचंद्र जी, प्रभु रामचंद्र जी की रामलला का जो मंदिर है, जन्म स्थान पर मंदिर है, उसका मार्ग प्रशस्त करने में कुछ नहीं ज्यादा करना है, सिर्फ समर्थन देना है।
बिल्कुल।
और जो अष्टमा अवतार हैं कृष्ण जी, मथुरा में भी थोड़ा सा समर्थन देना। और जो शिव और राम एक ही तत्व है, आचार्य जी मानते होंगे, उनमें जो ज्ञानवापी का जो कलंक है उसको मिटाने में भी यदि थोड़ा सा उनका श्रद्धा जागृत हो जाए तो मुझे लगता है इस देश में <clears throat> जो पिछले सत्तर वर्षों से सांप्रदायिक विद्वेष का मूल है वो नष्ट हो जाएगा।
आचार्य जी, राज्यसभा में BJP को कुछ नंबरों की जरूरत है। samajwadi party अगर लीड ले ले कि हम ram mandir पर समर्थन करने को तैयार हैं संसद से कानून पास होने के लिए, तो जितनी और पार्टियां BJP विरोधी वो भी पीछे खड़ी हो जाएंगी। congress पार्टी सबसे पहले खड़ी होगी राहुल गांधी की, और अपने आप ram mandir का रास्ता प्रशस्त हो जाएगा। वहां आपने ये, आपसे मैं पूछ रहा हूं, आप अखिलेश से दो दिन पहले मिले हैं, क्या आपने उनको ये बताया कि आप राज्यसभा में मदद करिए, पहले ram mandir बनाते हैं और फिर चल के vishnu mandir बनाएंगे सब लोग?
देखिए, पहली बात, मैं ना samajwadi party का कार्यकर्ता हूं, ना नेता हूं, ना congress का ऑफिस बेयरर्स हूं, ना स्पोक्स पर्सन हूं। लेकिन अगर BJP, भारतीय जनता पार्टी, सुनिए, नहीं नहीं नहीं, मैं अब आप, ये तो आपका नजरिया है, ये तो आपका, मैं सच कहूं तो गुनाह है, हैं?
अभी तो आप पिछले जवाब में samajwadi party के प्रवक्ता की तरह बात कर रहे थे, अखिलेश अखिलेश यादव के प्रवक्ता की तरह बात कर रहे थे। अब मैं आपसे सवाल पूछूं तो गुनाह है।
अगर प्रेम शुक्ल, नहीं, आपका हक है,
मैं कह रहा हूं ram mandir का
मैं कह रहा हूं सच का विस्तार करें आप।
आपका हक है।
रास्ता साफ करा दीजिए, ram mandir का रास्ता साफ करा दीजिए ना।
नहीं, मैं प्रेम शुक्ला जी की बात का, मैं प्रेम शुक्ला जी की बात का, सुमित जी, मैं प्रेम शुक्ला जी की बात का जवाब देता हूं।
आपकी बात सुनते हैं अभी अखिलेश यादव।
मैं भी बड़ा आदर करता हूं प्रेम शुक्ला जी का। आज से नहीं, जब सामना में लिखते थे तब से मैं इनके लेख पढ़ता था। भारतीय जनता पार्टी ने यह वादा किया था कि हम 2014 में अगर पूर्ण बहुमत से आए तो पार्लियामेंट में ram mandir के लिए बिल लाएंगे। आप बिल लाइए, कौन सी पार्टी है जो ram mandir का विरोध करेगी? मैं samajwadi party में नहीं हूं, लेकिन मैं अखिलेश यादव की तरफ से यह कह सकता हूं कि ram mandir का विरोध अखिलेश यादव की पार्टी नहीं करेगी।
एक बयान दिला दीजिए, अखिलेश यादव ने vishnu mandir
अरे आप बिल लाइए ना, आप प्रस्ताव लाइए ना,
साहब,
पे बयान दे दिया,
आप
साहब मुझे, मुझे बताइए,
ram mandir
प्रस्ताव लाइए ना,
मुझे, मुझे,
पे क्यों नहीं दे रहे?
सुमित अवस्थी प्रस्ताव लाइए ना,
मुझे, मुझे मुझे
राम मंदिर पे क्यों
आप प्रस्ताव लाइए ना,
मुझे
नहीं दे रहे हैं?
आप प्रस्ताव लाइए ना, आप
मुझे कृपा करके एक एक छोटा सा छोटा
जी।
प्रस्ताव लाइए।
सा प्रश्न। आदरणीय अखिलेश सिंह यादव की सरकार में एडिशनल एडवोकेट जनरल हुआ करते थे जफरयाब जिलानी। और जफरयाब जिलानी अखिल भारतीय बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के संयोजक सह संयोजक हैं और वो उनको एडिशनल एडवोकेट जनरल बनाए रखा तब भी जब वो ram mandir का विरोध सर्वोच्च न्यायालय में कस कर कर रहे थे।
वकील हैं, बिल्कुल। ये तो फैक्ट है, बिल्कुल।
तो भाई साहब जफरयाब जिलानी का को सिर्फ़ कह दीजिए कि आप अभी भी आपकी पार्टी के कार्यकर्ता की हैसियत में हैं वो। आप कह दीजिए कि मुकदमा सिर्फ़ वापस ले लें। देखिए मार्ग प्रशस्त हो जाता है कि नहीं।
यही है, बोलिए ना
अखिलेश जी से कह दिए सिर्फ़ हम हम कह रहे हैं ना संविधान के दायरे में मंदिर का भव्य दिव्य निर्माण करेंगे, हमारा संकल्प है, संकल्प पूर्ति का श्रेय आप ले लीजिए, लेकिन कृपया कर दीजिए।
आप। बिल्कुल मौका है, मौका है आपके पास।
देखिए, ना तो श्रेय लेने का सवाल है, सवाल है श्रद्धा का। आपने पहले बताइए, आपने वादा किया था आपकी पार्टी ने, आप प्रस्ताव लाइए।
अरे कार सेवा कर दीजिए, हम तो पूरा करने को तैयार हैं।
जहाँ तक अखिलेश यादव का सवाल है, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अखिलेश यादव फैनेटिक नेताओं के समर्थन में नहीं है।
अच्छा आचार्य जी, आ, आ, आचार्य जी, आचार्य जी,
अखिलेश यादव एक लिबरल पॉलिटिशियन है, पढ़े लिखे और अच्छे पॉलिटिशियन है, इसलिए अगर उनकी श्रद्धा जागृत हुई है, भगवान विष्णु का मंदिर बनाने में दिक्कत क्या है?
सीपी राय, मैं डिबेट।
आपको दिक्कत क्या है?